हरे कृष्ण। अग्नि पुराण में तीन सौ उन्यासी अध्याय में भगवान के ऐश्वर्यों का वर्णन बताया गया है। वेदव्यास महाराज अपने शिष्यों को बताते हैं कि भगवान उसे कहते हैं कि जिसमें छह प्रकार के ऐश्वर्य पूर्ण मात्रा में हो। ऐश्वर्यस्य समग्रस्य वीर्यस्य यशस्श्रियः ज्ञान वैराग्यश्चैव शशनाम भग इति गणाः। जिसमें संपूर्ण प्रकार का वीर्य हो, अर्थात शक्ति हो, तो आप कंपैरिजन कर सकते हैं कि भगवान श्री कृष्ण में जो शक्ति है, क्या दूसरे देवी देवताओं में किसी में वो शक्ति है, कोई पितरों में शक्ति है, या इस संसार के कोई भी जीवात्मा में इतनी शक्ति है कि भगवान इतने छोटी से उम्र, केवल मात्र छः दिन के थे, लेकिन इतनी बड़ी राक्षसी पूतना को उनको उन्होंने वध कर दिया। और दूसरा प्रमाण मिलता है कि भगवान ने सात साल की उम्र में सात दिन और सात रात तक इतना बड़ा गोवर्धन पर्वत को धारण किया। अरे उनकी बात क्या करते हो, उनकी एक शक्ति है जिसका नाम है अनंत शेष, जिसको हम कहते हैं बलराम जी। बलराम जी पूरे ब्रह्मांड के ब्रह्मांड को उठाते हैं। तो इससे साबित होता है कि भगवान जितनी शक्ति इस संसार में किसी और में नहीं है। दूसरा प्रमाण बताते हैं यश। यश का अर्थ होता है पूरी दुनिया में ब्रह्मांडों के ब्रह्मांड में भगवान जितना यश इस संसार में दूसरा किसी का नहीं। इस संसार में यश तो होता है, लेकिन दो चार दिन, एक दो महीने या एक दो साल तक रहता है, लेकिन उसका यश तीनों काल में कभी नहीं रहता। तो भगवान का जो यश है, आज पूरी दुनिया में सब लोग भगवान का यश गाते हैं। तो भगवान जितना यश इस संसार में और किसी का नहीं है। और तीसरा बताते हैं श्री। श्री का अर्थ होता है लक्ष्मी। इस संसार में कई लोग कहते हैं कि ये धनवान है, आज धनवान है, लेकिन दो साल के बाद वो करोड़पति हो जाता है। और इसके प्रमाण भी मोबाइल के द्वारा हम देखते हैं कितने लोगों को बताया गया है कि जो पाँच साल पहले खरबपति था, लेकिन अभी कटोरा लेकर भीख मांग रहा है स्टेशन पर। तो ये स्थिति है। लेकिन भगवान का जितना ऐश्वर्य, कहते हैं कि भगवान के 16,108 रानियाँ थी और सभी के महल थे, और वो महल ईंट और पत्थर के नहीं थे, सब चिंतामणि और पारसमणि से बने हुए थे। और ये भी प्रमाण आता है कि भगवान श्री कृष्ण की जो द्वारका नगरी थी वो पूरी सोने से मढ़ी हुई थी। तो भगवान जितना धन और श्री इस संसार में नहीं, त्रिभुवन में किसी के पास नहीं है। और चौथा आता है ज्ञान।
वीर्य, यश, श्री और ज्ञान। ज्ञान का अर्थ होता है कि पूरे सृष्टि का और आध्यात्मिक जगत का और समस्त वेदों का ज्ञान भगवान श्री कृष्ण में है। और इसका प्रमाण भी हमें मिलता है कि जब अर्जुन मोहित हो गए थे तब भगवान ने अर्जुन को कुरुक्षेत्र की युद्ध भूमि में चौंसठ करोड़ सेना के बीच में ये भगवत गीता का ज्ञान दिया था। और भगवान ने कहा कि हे अर्जुन, मैं ही इस सृष्टि का तारण हरता हूँ और मैं ही इस सृष्टि को चलाता हूँ। मैं तो तुझे केवल निमित्त बनाता, बना रहा हूँ, अगर तू नहीं मारेगा फिर भी मैं इन सबको मार दूंगा। और इसका प्रमाण भगवान ने बताया, देख ले मेरे मुख में। और भगवान ने जब अपना मुख खोला तो उनके मुख में सब लोग स्वाहा हो रहे थे। तो भगवान जैसा ज्ञान और किसी में नहीं है। और कहते हैं वैराग्य, भगवान जितना ऐश्वर्य, ज्ञान, श्री, धन और वैराग्य अर्थात त्याग, जैसे भगवान राम आए और भगवान श्री कृष्ण आए कि भगवान कृष्ण गोपियों को इतना प्रेम करते थे, लेकिन एक क्षण में, एक क्षण में सब कुछ त्याग करके वे मथुरा में और द्वारका में चले गए। तो भगवान जितना त्याग किसी को नहीं। और इसका प्रमाण त्रेता युग में भी आता है कि भगवान ने एक केवल पाँच मिनट के पहले उनको पता चला कि मैं अयोध्या का राजा बनने वाला हूँ, और पाँच मिनट के बाद जब तैयार होकर आए तब उनको पता चला कि मैं वन का तापस वेश विशेष उदासी, मैं वन में मुझे चौदह वर्ष के लिए वन में जाना है। तो इन सभी प्रमाणों से हमें ये साबित होता है कि भगवान श्री कृष्ण ही संपूर्ण ऐश्वर्य उनके अंदर है, धन है, ज्ञान है, वैराग्य है और शक्ति है। तो भगवान जितने, भगवान के अंदर जो छह गुण हैं वही संसार के नहीं, तैंतीस करोड़ देवताओं में भी ऐसे गुण नहीं है। तो वेद व्यास महाराज कहते हैं कि ऐसे छह गुण जिसमें पूर्ण मात्रा में हो उसे ही भगवान कहा जाता है। तो आप भी उस भगवान श्री कृष्ण का भजन कीजिए और अपने जीवन को धन्य कीजिए। जय श्रील प्रभुपाद की जय।